एक कॉलम्ब है, A1, A2, A3, अब इन कॉलम्ब्स में हमारे पास क्या है कि हमने इसका वैल्यू जो है ना 1, इसका X है और ये 1 to 3, सपोस करो, इन दोनों पर ना हमारा प्रैमरी की लगा हुए है, इन दोनों पर लगा हुए है, जो कि हमारा कम्पोजिट की है, अब ये 1 X हो गया, सेकेंड में हमने ना ये 1 Y लिखा, ये वैलिड है, अब आपको होगे कि ये तो प्रैमरी की है, फिर मैं इसमें 1 कैसे एकसे अप्सेप्ट कर रहा है, तो इट मेंस ये है, ये दोनों को कॉम्बिनेशन मिला के प्रैमरी की बना रहा है, अब इसमें हम यहां कह सकते हैं कि ये हमारा जो है, ये हमारा कमपोजिट की है, फॉरेंड की और यूनिक की एक पाट कमपोजिट की भी है, कमपोजिट की को हम ना दूसरे भी हैं कि ये प्रैमरी की ही है, यूनिक की जैसा ही है, प्रैमरी की ही है, बट इसमें एक डिफरेंस होता है, ये डिफर primary की क्या होता है primary key is a column that is used to uniquely identify each tables of table की टेबल का हर rows वो uniquely identify होता है जिसमें की null value accept महीं होता यह हमारा primary की था यह primary की जब भी है हमारा primary की दूसरे table के foreign की बनेगा वो पहला primary की होगा तो वो दूसरे table में जाके foreign की बनेगा foreign की क्या है foreign की हमारा यूज होता है वो relationship के लिए होता है relationship में foreign की इसके यूज होता है क्योंकि उसे unique numbers चाहिए और वो numbers चाहिए जो पहले से table 1 में adjust करता हो उसी को ये table 2 में reference के तोर पर लेगा तो ये हमारा foreign की होता था अब हमने दिख पढ़ता है आज composite की कि ये composite की होता किया है composite की जैसा की नाम आप सुन रहे है composite इसकी ये combination of two or more than two columns दो और दो से ज़्यादा columns का जो composition होता है जो meaning के बनता है combination होता है उसको हम composite की कहते है इसको अगर हम दूसरे वे में देखे न तो क्या है कि suppose करो हमारे पास एक column है A1 A, B A, 2 और A, 3 अब इन columns में हमारे पास क्या है कि हमने इसका value जो है ना 1 इसका x है और ये 1, 2, 3 suppose करो इन दोनों पर ना हमारा primary की लगा हुए है इन दोनों पर जी हाँ इन दोनों पर लगा हुए है जो कि हमारा composite की है अब ये 1 x हो गया, second में हमने न ये 1 y लिखा ये valid है अब आप को होगी कि ये तो primary की है फिर मैं इसमें 1 कैसे accept कर रहा है तो it means ये है ये दोनों को combination मिला के primary की बना रहा है अब इसमें हम यहां पर अगर हम यहां पर 2 और x लिखते हैं तो ये भी valid है लेकिन अगर हम वहीं पर इसको अगर 1 और x लिखते हैं तो ये valid नहीं होगा तो हम इसको कह सकते हैं कि ये हमारा जो है ये हमारा कब कोजित की है इसको ना हम दूसरे वे में थोड़ा सा इसको हम देखते हैं अगर मैं SSMS का को हूँ तो SSMS में देखेंगे इसको पहले ना हम एक table के थू समझते हैं कि हमारे पास एक टेबल है और उस टेबल में हम इसको कैसे देख करते हैं तो जो हमारा next है वो आप देखोगे न तो एक टेबल है मैं एक टेबल लाता हूँ ये हमारे पास टेबल है हमने ये टेबल बनाया एक accounts name का accounts name में हमने account number दिया, account type दिया और ये active है या नहीं है इस step से दिया अब इसमें देखो ध्यान से आप देखो कि account 123 है जो कि current account है account 123 है ये saving भी है 132 है ये saving account है बट ये active नहीं है 321 है वो saving है और 132 ये third वाला और fifth वाला ये दोनों दो current account ये saving account है 132 current account भी है 132 saving account भी है और दोनों active भी है तो ये हमारा इन दोनों को हमने composite की बनाया account number को और account type को अब इसी के बेस पे हमने एक दूसरा table बनाया अब हम उस table को देखते हैं कि इस table में हमने इसकी value उठाई value क्या है कि value है हमारा एक ID ID के साथ साथ में हमारा है जिसमें हमने की the depositor और withdrawal का नाम दे दिया उसके बाद हमारा account name है account number है जो कि हमने यहां से reference लिया फिर इसका account type है जो कि हमने यहां से reference लिया और फिर इसका date, debit amount और credit amount यह हमने इसमें एक table बनाके हमने perform किया अब ना हम इसको आगे चलके देखते हैं कि यह हमरा वहां ssms में कैसे perform करता है तो आईए हम चलते है ssms में जी हां तो हम अभी ssms में है ssms में ना इसके लिए हम पहले एक database create करते है bank name का एक database मैंने create किया यह database हमारा बन गया इस database के अंदर हमने एक table बनाते है table जो जैसा की अभी आपने देखा था वहां पर तो table account name का हमने table बनाया जिसमें यह हमने दो primary की बनाया एक account number को एक account type को इन दोनों को हमने primary की बना दिया अब देखो यहां पर यह इसके table में आना चाहिए इसको refresh करते है जब हम इसको expand करेंगे हमारा हमने इसको select नहीं किया bank को तो table हमारा create नहीं हुआ अब हमने table create किया इसको refresh किया अब हमारा इसमें table आ गया अब नहीं मैं इसके red click करके इसके design पर देखते है आपने इसके design को आप ध्यान से देखे कि यह दोनों जो है हमारा यह यलो की है यह भी यलो की है यह दोनों हमारा जो हो primary की दिख रहे है अभी यह दोनों का दोनो जो है वो primary की है अब आप देखी यह दोनों जो volume है यह और यह दोनों हमारे पस primary की है इन दोनों का जो है allowed नल जो है ब्लेंट है नयल अलाउफ नहीं करेगा अभ हमने इन दोनों को तो primary की दिया है है अब हमें इसमें इसका सेकेंड वाला जो पार्ट था हमें वो दिखना है कि यह तो हमारे पास आ गया कि इसमें भाई इसमें नहीं है हमने इसमें डेटा इंसर्ट कर दिया दो तीन चार हमने डेटा इंसर्ट कर दिया इसमें पांच रोज हमने इसको मैं रन करके देख लेत यहां यह हमारा आ गया 1-2-3, 1-2-3, 1-3-2, 1-3-2 और 1-3-2-1 अब हम यह तो हमने देख लिए कि यह हमारा composite की बन गया अब मैं एक experiment करता हूँ कि एक दूसरे table बनाता हूँ क्योंकि transaction नाम का और उसमें ना मैं account table का account table का account number को मैं reference बनाता हूँ जिसको foreign की करता हूँ तो मैं इसे run करता हूँ आप देखो इसमें error आ रहा है, error क्यों आ रहा है इसका कहना है कि यह जो column है वो primary की नहीं है, unique नहीं है इसमें value जो है वो unique नहीं है, बात तो सही है कि इसमें value unique नहीं है क्योंकि 1-2-3, 1-2-3 यह तो duplication है तो यह कैसे बनेगा अब आप इस बात को ध्यान दो कि मैंने वहां बताया था कि यह दो columns को मिला के इन दो column के मिलने के बाद यह primary की बन रहे है तो यह column कहें duplicate नहीं है, 1-2-3 current, 1-2-3 current कहीं नहीं है 1-2-3 saving, 1-2-3 saving इसमें कहीं नहीं है 1-3-2 current, 1-3-2 current इसमें कहीं नहीं है 1-3-2 saving, 1-3-2 saving कहीं नहीं है वैसे ही 3-2-1 saving कहीं नहीं है तो यह इसका composite की है इन दोनों को मिलाने के बाद primary की बना है उसको composite की कह रहे हैं तो यह acceptance नहीं है इसके मतले में क्या accept होगा जब हम इसके दोनों के दोनों numbers, account number और account type इस table के account number और account type दोनों को अगर मैं foreign की बनाऊंगा दोगों मैंने यहाँ पे foreign की लिया account number, account type को और reference में account नाम के table से account number, account type को हमने reference दिया तो यह हमारा foreign की accept हुआ अब हम ध्यान से देखते हैं इसके table को कि इस table में transaction table के अगर हम design को देखें तो यह क्या है अब ध्यान से देखो यह हमारा जो है वो primary की है इस table का अब इसमें constant देखो index देखो यह PK है single हमारा यह वहां से PK उठके आ रहा है जब हम column open करते हैं तो यह दोनों हमारा जो है वो FK है FK in the sense foreign key यह account number और account type यह दोनों foreign key है तो हम जब भी use कर रहे हैं तो दोनों के दोनों column को हम वहां primary key को दोनों के दोनों को यहां foreign key बना रहे हैं यह difference है हमारा primary key और composite key में composite की दोनो अगर आपने दो column को लेके चल रहा है अगर आपने दो column को composite की बनाया है अगर तीन column को बनाया होता तो वह तीन column अगले table में आपको as a foreign key लेना होता है यह difference है हमारा main primary key और composite key में composite key जो है वह two or more than two tables पर अप्लाई होता है और same edge key दो है as a foreign key वह two or more than two columns पर वह apply होगा single columns पर कभी भी composite की apply नहीं होगा as a foreign key भी तो यह चीज़ ध्यान रखने वाली बात है आप लोग उसको ध्यान रखेगा तो आज का हमारा जो था आज का यही था हम next video में जो हमारा playlist है SQL Server Beginners Guide उसमें हम next में लेके चलेंगे aggregate function aggregate function क्या होता है वह हम next में देखेंगे और please हमारे चैनल को subscribe कीजे like कीजे, लोगों से share कीजे इतना मैं guarantee दे सकता हूँ कि समझाने का तरीका थोड़ा सा मेरा दोसरे type का हो क्योंकि actually I am not a teacher so teacher नहीं होते हुए मैं प्रयास कर रहा हूँ कि लोगों को सही से दिखा पाऊं सही से बता पाऊं और मैं इतना तो guarantee दे सकता हूँ कि जो भी देख रहे हैं या सीख रहे हैं उनको समझ में आ रहा होगा तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक किए नेक्स्ट सेशन में हम मिलेंगे डेशिक्स में जिसमें हम एग्रिगेट फंक्शन देखेंगे थेंक्यू